जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं GlobalConflict। दोस्तों, एक बड़ा खबर खुल के आगे आ रहा है कि Indian Navy को दो अमेरिकी मेड ड्रोन मिला है, जिनका इस्तेमाल इंडिया द्वारा इंडियन ओशन के सर्वेलेंस के अलावा चाइना से लगे हुए बॉर्डर रीजन में भी किया जाएगा। दोस्तों, आज के वीडियो के सबसे पहले अपडेट में मैं आपको ये नया ड्रोनों के बारे में बताऊंगा और क्यों इंडिया द्वारा सिर्फ दो ही ड्रोन लिया गया और ये ड्रोन कैसा है, कितना ताकतवर है और दो से अधिक भारत का क्या प्लान है। जबकि वीडियो के दूसरे हिस्से में Pakistan की तरफ से इंडिया का ये ड्रोन लेके जो डर है उसके बारे में बताऊंगा और कैसे Pakistan हर वरी में अब इस ड्रोन को काउंटर करने के लिए Turkey का पैर पकड़ रहा है। जबकि वीडियो के सबसे आखिरी हिस्से में मैं आपको चाइना के डर के बारे में बताऊंगा और चाइना डर के मारे क्या कर रहा है तैयारी। तो दोस्तों, डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों, चाइना के साथ बढ़ता हुआ टेंशन और इंडिया और अमेरिका के बीच में बढ़ता हुआ दोस्ती इंडियन आर्म फोर्सेस के लिए सुनहरा दौर का शुरुआत है। बढ़ता हुआ टेंशन के दरमियान जहां पे भारत द्वारा खुद के कई सारे हथियारों का निर्माण करते हुए इसका टेस्ट किया गया, वहीं पे भारत के साथ अमेरिका का दोस्ती की वजह से अमेरिका की तरफ से भारत को अत्याधुनिक हथियार काफी किफायती समझौते के तहत मिल रहा है। और ऐसे ही एक खबर के तहत आज ही हमें पता चला है कि Indian Navy को अमेरिका से दो Predator Drone मिला। दोस्तों, ये ड्रोन Indian Navy द्वारा अमेरिका से असल में लीज में लिया गया है और Indian Navy की तरफ से इसका इस्तेमाल इंडियन ओशन रीजन के अंदर पेट्रोलिंग के लिए और सर्वेलेंस के लिए किया जाएगा, जबकि इंडिया के बाकी एसेट के जैसे इसे भी चाइना के खिलाफ जरूरत पड़ने पर बॉर्डर में इस्तेमाल किया जा सकता है। अमेरिका और भारत के बीच में Predator Drone को लेकर पहले से ही बातचीत चल रहा था, लेकिन हाल ही में हमें खबर मिला था कि भारत अमेरिका से ऐसा ड्रोन नहीं खरीदेगा। पर दोस्तों, मैं आपको यह भी बताया था कि इंडियन आर्मी और एयरफोर्स तो ऐसा ड्रोन खरीदना नहीं चाहता है, लेकिन नेवी इंटरेस्टेड है ऐसे ड्रोनों के लिए। और अब यह भी खबर है कि इंडिया को ये ड्रोन नवंबर के दूसरे हफ्ते ही मिला है, जबकि 21 तारीख के दिन आईएनएस राजली में Indian Navy द्वारा इसे फ्लाई भी किया गया। दोस्तों, Predator Drone दुनिया के सबसे घातक ड्रोनों में से एक है और ये अमेरिकी फोर्सेस द्वारा बड़े मात्रा में इस्तेमाल भी किया जाता है और अमेरिका इसे अफगानिस्तान के रीजन में भी बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल कर चुका है। और इसी वजह से अमेरिका का यह भी कहना है कि इंडिया इसे चाहे तो Pakistan के खिलाफ भी इस्तेमाल कर सकता है और इंडिया के खिलाफ भी इस्तेमाल कर सकता है। बेसिक इंडिया और अमेरिका के ड्रोन के डील में टोटल 30 ड्रोन खरीदने का बात हुआ था, जिनमें अमेरिका की तरफ से साफ किया गया था कि 6 ड्रोन अमेरिका जल्द से जल्द भारत को सप्लाई करेगा, जबकि बाकी के बचे 24 ड्रोनों को तय समय के मुताबिक भारत को सप्लाई किया जाएगा। इन 6 ड्रोनों में से हर एक फोर्सेस के लिए 2 ड्रोन का ऑफर किया गया था, पर फिलहाल नेवी को ही 2 प्रेडेटर बी ड्रोन मिला है और ये भी इमरजेंसी बेसिस पे सिर्फ लीज लिया गया है। दोस्तों, यहाँ पे सवाल ये भी है कि भारत की तरफ से ना खरीद के इसे लीज में क्यों लिया गया। दोस्तों, लीज में लिया जाए या फिर खरीदा जाए, इंडिया इसे अपने जरूरत के हिसाब से इस्तेमाल कर सकता है और जरूरत पड़ने पे चाइना के खिलाफ भी इस्तेमाल कर सकता है। और हाल ही में आप लोग कुछ रिपोर्टों में ये भी सुने होंगे कि बजट के कमी के वजह से इंडिया द्वारा हथियारों को डायरेक्टली परचेस ना करके अभी लीज में लिया जाएगा। दोस्तों, यहाँ पे बजट के कमी के अलावा दूसरा ऑप्शन ये भी है कि इंडिया विदेश से हथियारों को खरीदना नहीं चाहता है, बल्कि अपना स्वदेशी प्लेटफॉर्म का डेवलपमेंट कर रहा है और डेवलपमेंट में जो थोड़ा बहुत टाइम बचा हुआ है उसे पूरा करने के लिए इंडिया द्वारा ना खरीद के हथियारों को लीज लिया जा रहा है ताकि पैसे का बचत किया जा पाए। इवन इसमें एक तरीके से यह भी इशारा है कि इंडिया अब आत्मनिर्भर भारत को ही ज्यादा महत्व दे रहा है और विदेश से हथियारों को खरीदना इतना महत्वपूर्ण इंडिया के लिए नहीं है और इसी वजह से ही लीज के विकल्प को माना जा रहा है।
जबकि कुछ लोगों का यह भी कहना है कि इंडिया फ़िलहाल लीज में ले रहा है, लेकिन लीज का अवधि पूरा होने के साथ साथ इंडिया द्वारा बाकी पेमेंट करते हुए इसे अपने फोर्सेस में पूरा पूरी शामिल कर लिया जाएगा। दोस्तों, ये तो था बात का बात, लेकिन अभी फाइनली इंडिया को दो आधुनिक ड्रोन मिल चुका है, जिसका इस्तेमाल इंडिया, चाइना, Pakistan दोनों के खिलाफ जब चाहे तब कर सकता है। पर दोस्तों, मेरा मानना यह भी है कि ये खाली दो ड्रोन नहीं, बल्कि इंडिया को बाकी ड्रोनों के तरफ़ भी आगे बढ़ाने का एक रास्ता होगा और इंडिया आने वाले समय में अपने जरूरतों को पूरा करने के लिए जल्द ही अपना ड्रोन डेवलप कर लेगा या फिर लीज के बाद आधुनिक ड्रोन को मेक इन इंडिया के तहत बनाने के लिए भी समझौते के तरफ़ आगे बढ़ सकता है। दोस्तों, एक तरफ़ जहाँ पे इंडिया को सिर्फ़ दो ही ड्रोन मिला है, वहीं पे दूसरी तरफ़ इससे Pakistan और चाइना का फटा पड़ा हुआ है। वैसे तो चाइना की तरफ़ से दावा किया जाता है कि उसके पास आधुनिक drone C H four Wing Loong two है और वो इसे Pakistan को भी दे रहा है और चाइना दावा ये भी करता है कि अमेरिका के ड्रोन की तुलना में ज़्यादा आधुनिक है, पर हकीकत सबको पता है। चाइना के ये ड्रोन आए दिन हादसे का शिकार होता रहता है और जिन्हों देशों की तरफ़ से इन्हें खरीदा गया है, वो भी वो ड्रोन को वापस करने का तैयारी कर रहा है, जबकि कुछ देशों के द्वारा आइदर वापस कर दिया गया या फिर भंगार में बेच दिया गया है। और दोस्तों, इंडिया को ड्रोन मिलते ही Pakistan के आर्मी जनरल का पैर फिर से एक बार कांपना शुरू हो चुका है और माथे के पसीना छुपाने के लिए कमर जावेद बाजवा की तरफ़ से ड्रोन के ज़रूरत को पूरा करने के लिए अर्दोगान का पैर पकड़ना शुरू कर दिया गया है। दोस्तों, रिपोर्टों में सुनने को यह भी आ रहा है कि Pakistan अपने ड्रोनों के जरूरतों को पूरा करने के लिए अब Turkey का पैर चाटेगा और Turkey से ड्रोन हासिल करने का प्रयास करेगा, क्योंकि उसे मिला हुआ चाइनीज़ ड्रोन तो कुछ काम का ही नहीं है। अड़तालीस ड्रोन चाइना की तरफ़ से दिया तो जाएगा बोला गया है, लेकिन Pakistan इन ड्रोनों को लेकर भरोसा नहीं कर रहा है। और आए दिन चाइना की तरफ़ से जिन ड्रोनों को दिया गया है, उनके द्वारा Pakistan जिस तरीके से भारत के अंदर हथियार भेजने का प्रयास कर रहा है और इंडियन आर्मी की तरफ़ से जैसे उसे मार गिराया जा रहा है, उससे भी Pakistan का हौसला टूट चुका है। और इसी वजह से Pakistan अब Turkey से छोटे आकार के ड्रोन खरीदने के लिए आगे बढ़ रहा है। सुनने को यह भी आया है कि अजरबैजान और अर्मेनिया के लड़ाई के दरमियान Turkey का जो ड्रोन अजरबैजान द्वारा इस्तेमाल किया गया है, Pakistan वैसे ड्रोन खरीदने के लिए इंटरेस्टेड है। और पाकिस्तानी मीडिया में इन बातों को उठाते हुए कहा जा रहा है कि जैसे अजरबैजान ने अर्मेनिया को शिकस्त दिया, वैसे Pakistan भारत को भी ड्रोन के द्वारा शिकस्त देगा। पर वो लोग भूल चुके हैं कि अजरबैजान के दूसरे तरफ़ जहाँ पे अर्मेनिया था, वहाँ पे Pakistan के दूसरे तरफ़ भारत खड़ा है और भारत के साथ पूरा दुनिया है। और Pakistan तो क्या, Pakistan का अब्बाजान चाइना भी हाल ही में भारत के हाथ में पिट चुका है। दोस्तों, फ़िलहाल Pakistan अपने डर को छुपाने का भरपूर प्रयास कर रहा है और Turkey से ड्रोन हासिल करने के लिए भी प्रयास कर रहा है। दोस्तों, Turkey के साथ Pakistan सबसे पहले छोटे आकार के ड्रोन को लेकर बातचीत कर रहा है और इसे देखते हुए हमें यह भी लग रहा है कि Pakistan बड़े मात्रा में भारत के अंदर घुसपैठ करने के लिए या फिर भारत के अंदर जो पाकिस्तानी आतंकी ऑपरेट कर रहा है, उन्हें हथियार सप्लाई करने के लिए इस तरीके का ड्रोन इस्तेमाल करने का इरादा रख रहा है। अब भारत को देखना यह है कि कैसे Pakistan के इन मंसूबे को काउंटर किया जा सके, जबकि दूसरी तरफ़ चाइना भी इंडियन आर्म फोर्सेस के बढ़ते हुए डेवलपमेंट को देखते हुए काफ़ी ज़्यादा तिल मिलाया हुआ है। राफेल आने के बाद से ही चाइना का पसीना तो ऐसे ही छूट रहा था और चाइना के द्वारा आए दिन अपने जनता को खुश करने के लिए जे ट्वेंटी का गुण गाया जा रहा था।
लेकिन अब सुनने को आ रहा है कि चाइना का ये जे ट्वेंटी कुछ काम का नहीं है बोल के चाइना अपना पुराना जे सिक्सटीन को ही काम में लाने के लिए प्रयास चला रहा है। इंडिया के राफेल एयरक्राफ्टों को काउंटर करने के लिए हाल ही में चाइनीज एयरफोर्स की तरफ से अपने एविएशन इंडस्ट्री को और जे सिक्सटीन एयरक्राफ्टों का ऑर्डर दिया गया, क्योंकि चाइना को पता है कि एक राफेल को काउंटर करने के लिए कम से कम चाइना को पांच जे सिक्सटीन एयरक्राफ्टों का डिप्लॉयमेंट करना पड़ेगा और भारत के पास फिलहाल आठ राफेल है, तो चाइना को कम से कम उसे काउंटर करने के लिए चालीस जे सिक्सटीन तो जरूरी है। वहीं पे दूसरी तरफ आने वाले कुछ महीनों के अंदर जब भारत को छत्तीस के छत्तीस राफेल मिल जाएगा तो इसे काउंटर करने के लिए कम से कम डेढ़ सौ के ऊपर जे ट्वेंटी तो चाइनीज बेड़े में होना चाहिए, नहीं तो चाइना फिर गलवान घाटी के जैसे बड़े संख्या के फोर्स लाने के बावजूद पीटते हुए वापस भागेगा। और दोस्तों चाइना इसी चीज का तैयारी भी कर रहा है। पर दोस्तों मेरा मानना यह है कि चाइना द्वारा जे सिक्सटीन के सिर्फ सौ एयरक्राफ्टों को बनाने के इतने साल बाद फिर से जे सिक्सटीन का ऑर्डर इसलिए दिया गया क्योंकि चाइना को फिर से टेक्नोलॉजी चोरी करने का एक बहुत बड़ा मौका मिला है। आप सबको पता ही होगा कि चाइना द्वारा रशिया से सुखोई थर्टी फाइव एयरक्राफ्टों को खरीदा गया और जे ट्वेंटी को सुखोई थर्टी फाइव के टेक्नोलॉजी चुरा के मजबूत करने का मौका मिलने के बाद चाइना की तरफ से इन एयरक्राफ्टों को फिर से बनाने का तैयारी किया जा रहा है और चाइनीज एयरफोर्स अपने जंग फाइटरों को रशिया से चोरी किया हुआ इक्विपमेंटों के साथ और टेक्नोलॉजी के साथ मजबूत करके इंडिया के राफेल के सामने उतारने का प्रयास कर सकता है। दोस्तों फिलहाल भारत को एक एक करके हथियार मिलना शुरू हुआ है, जिनमें सबसे पहले राफेल और उसके बाद ये unmanned aerial vehicle, जबकि आने वाले समय में भारत को जब एस फोर हंड्रेड मिलेगा तब सोचिए कि क्या होगा Pakistan और चाइना का हालत। जबकि इन इंपोर्टेड हथियारों के अलावा इंडिया के तरफ से खुद के बनाया हुआ हथियारों को भी एक के बाद एक परीक्षण किया जा रहा है और एक के बाद एक लॉन्चिंग भी किया जा रहा है, जिनमें जहाज से लेकर सबमरीन और मिसाइल से लेकर टॉर्पेडो और एयरक्राफ्ट कैरियर से लेकर फाइटर एयरक्राफ्ट तक शामिल है। आप सबको पता ही होगा कि I N S Vikrant का भी सी ट्रायल हो रहा है और नया सबमरीन बनाने का तैयारी भी भारत की तरफ से कर लिया गया है। साथ में अमेरिका से जो कुछ अन्य और हथियारों को खरीदा गया है उनका भी डिलीवरी शुरू हो चुका है। इवन अमेरिका की तरफ से इन हथियारों में आधुनिक इक्विपमेंटों को फिर से एक बार लगाने का बात भी कहा जा रहा है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।